सायो मुझे कल सुबा पूलिस कर्मियों का एक दल फिरासत में लेलेगा क्योंकि ना तो मैं संदूख ढूंद पाया और ना ही किसी के खिलाफ सबूर जुटा पाया है कर्म किसी का वाटन किसी और को यही तो अन्याय है और सब कुछ जानते वे भी अगर में चुप रही तो तो मैं भी इस पाप की भागीदार बनूँगी और वागर मैं विश्नु को बचाने के लिए वो संदूकर ऐसा खोल देती हूं तो केशव की पिताजी संकट में आ जाएंगे वाइनी वाइनी जब अतकार हो गया शेड़ी में पता है उरे द्वार कमाई जग मगा रही है और जिपरी के बस्ती जपरी के बस्ती भी जग मगा रही है हाँ वो भी उन दियों से जिनमें तेल नहीं पानी है साही ने उरे गाओं के सामने पानी से दिये जला दिये साही ने साही के पास मेरी दूइदा का उत्तर होगा परीक्षा एक और परीक्षा साही ने जो परीक्षा का संकीत दिया था मुझे यही यह वही परीक्षा वहीनी वहीनी आप कहां जा रही है वह भी तरी रात को अकेले जह जाना होगा बहुत जरूरी है कहां जा रही हो कहां जा रही हो बनो मैं मैं वह वह क्या मैं मैं वह वह वही जा रही हो ना जहां पुरा गाउं पहुच चुका है उस ठोंगी द्वारा बुने गए मायाचाल को देखने ये विश्वास घाती लोग साही के पैरों में गिरे जा रहे है और वो भी मेरे सामने खंडर से लेकर यहां तक हर व्यक्ति अपने घर से उस पाखंडी का चमतकार देखने जा रहा है और रुकमिनी मेरी अग्यां की अवहिलना करने का दंड तुम्हें बार बार मिल चुका है यह शवभी केवल तुम्हारे कारणी आ नहीं है और उसके पश्चाद भी तुम्हारे समझ में नहीं आ रहा है अंदर चाओ तुम सब वहाँ पर थे क्या क्या देखा तुम लोगों ने वहाँ पर ए तु बता हमने तो कुछ निदेखा सरकार आपके हो तो हम किसी और के और क्यों देखी लेकिन सब का मानना है कि उसने पानी से दिये जलाए है के नहीं पंता तु बता मूर्क, मूर्क लोग है सरकार पानी से दिये कोई जला सकता है क्या इसका मतलब है तुम लोगों ने कुछ नहीं देखा मैंने देखा उसने दिये जलाए लेकिन तेल से नहीं पानी से पानी जब आप कह रहे हैं तो पानी होगा सरकार मुझे तो यकीन ही नहीं हो राजो आत्मिका यह सा दिव्यो चमतकार यह तो खंडोबा की कृपा है हम पर कि हम शेडी की इस पावन भोमी पर उस समय में जिस समय यहां साही जैसे दिव्य पुरुष है अंदर नहीं आएंगे आप अब भी नाराज है हम से मुझे माफ करतीची यह मेरा अहंकार ही था कि जो मैं सोच रहा हूँ वही सही है कहीं और देखा ही नहीं हसली अपराधी को ढूणने के लिए मैंने अपने काम के प्रती कोई बैमानी नहीं की लेकिन मैंने इमानदारी में औरों के साथ अच्छा नहीं किया अब अंकरेश सरकार मुझे जो भी सजा देगी श्वीकार कर लोगा जिंता मत करें सब की की होगा यह मुना से भे मिल लीजी उसे मना लीजी उसे मना लीजी अज़ प्रती की यह मुना लीजी यह मुना लीजी यह मुना लीजी में तुम्हारा प्रादी हूं, यह मना मैंने तुम्हे बहुत दुखती है बहुत दुख थुआर कमाई में साही का चमतकार देखने के बार मैं सिफ तुमारे बारे में ही सोच रहा था अपने आहंकार के आगे मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया तुमसे माफी मांगू भी तो, कैसे मांगू? जब मैं अपने आपको ही माफ नहीं कर पा रहा हूँ, खभी किसी से इतनी ग्रिणा नहीं हुए, जितनी आज अपने आप से हो रही है। परिशान मत हो ये। साई के पास जाए और उनसे माफी मांगे। आपको जो कहना है साई से कहिए। आज तक वही मार्ग दिखाते आये। तो फिर आज भी वही मार्ग दिखाएंगे। मैं आप से माफी मांगने आया हूँ। आपको समझ ने में गल्ती कर दी मैंने। और कल, कल मुझे आत्मसमरपन करना होगा। आत्मसमरपन तो कभी ना कभी सभी को करना है। उसका भै नहीं होना चाहिए। अच्छे से जदा अच्छे होने चाहिए। किसी की शादी का तोफा है। एक मामा के और से एक भानजी के लिए। लेकिन मैंने आपके बारे में पता किया था। किसी ने बताया नहीं कि आपका परिवार भी है। यह आपके बहन के बारे में। यह मुना मेरी भानजी जैसी ही तो है। यह बाल कृष्णा हमेशा उसके पास रहेंगे। उसके घर की याद बनकर उसे रास्ता दिखाने के लिए। यह मुना की शादी कैसे अभी मैंने आपको बताया कि कल मुझे आत्म समर्पन करना है। और रात खत्म होने में कुछ समय ही बाकी है। विश्वास रखो, मेरी भाणजी यमुना की शादी तो होगी ही। और जैसा मैंने कहा कि आत्म समर्पन वो भी होगा। और जैसा मैंने कुछ समर्पन वो भी होगी है। राम किष्णारी राम किष्णारी साई मैंने आपको सब कुछ सच सच बता दिया है वो संदू जुकाओं के हर एक निवासी के लिए बड़ी मुसीबत बन गया है जिसके कारण सब की दिवाली की खुशिया कम हो गई है वो संदुक मेरे ही घर में चुपाया गया है और अगर ये बात में सब को बताती हूं तो अपने पती के अपमान का कारण बनती हूं और अगर ये बात में चुपाती हूं तो निर्दोश लोगों पे हो रहे अन्याएं अत्याचार में भागी बनती हूं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या करूं मुझे मार्ग दिखाएं साई और जब से संदूक मिला है आप अपने संदर द्वंद से जूज रही है हाँ साई लग रहे हैं मुझे कोई रोग हो गया है ना नीद आती है ना खाने की कुछ इच्छा होती है जाकती रहती हूं सोचती रहती हूं मन इतना अशांत कभी नहीं हुआ है आपके प्रशनों के उत्तर आपके प्रशनों के उत्तर आपके अंतरहत्मा आपको दे रही है बस आप उसे सुनना नहीं चाहती है निर्ने आपको ही लेना है साई लेकिन आप मुझे इस परिक्षा में अकेले छोड़ के जा रहे हैं मुझे जब भी कोई पुगारता है अपने साथ ही पाता है आप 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 आपके कौन बदल सकता है अच्छा चलता हूँ आपके प्रश्णों के उत्तर आपकी अंतरहत्मा आपको दे रही है बस आप उसे सुनना नहीं चाहतें नहीं आपको ही लेना है सुनिए कहते है किसमत जिसको कर्म का फल है जीवन में कर्म योग का मार्ग ही अटल है जो कुछ है हाथ में तेरे एक यही पल है अच्छे कर्म किये जाए तो जीवन सफल है ओम साय ओम साय ओम साय ओम आज के बाद ये वर्दी भी नहीं पहन सकोंगा जेल से बरी हो भी गया तो भी मुझे गदार कहा जाएगा जीवन आज तक वही मार्ग दिखाते आया है तो फिर आज भी वही मात दिखाएंगे मेरी भाणजी यमुना की शादी तो होगी और जैसा मैंने कहा कि आत्म समर्पन वो भी होगा क्या क्यारा चाते है साही यमुना और मेरी शादी मुझे उस पर दुबारा विचार करना होगा अब मैं यमुना को दुबारा नहीं देख पांगो कभी नहीं लॉट पांगो उसके पास कर दूबारा नहीं गर्टो नहीं गया कुवे में कहीं कोई गिर तो नहीं गया कुवे में कुवे में लोँ टो, बॉढके लेगे ब बहुते हैं, अबना है, लोगा दो जाती है कि अबना लोगा हैं, क्वर एक वाना, प्रणा भोड़ा है लो गो बज़ कि उन दो गो, घिchen दूनिया, दिन दुद्ट ओट हमाएएएएगगे हुआ है, भी जि लो वाकरी दो हुआ है, भी जा मैंने लो फिलाखने है, तर दो तरहा दो फिले है, तरहा है कि दे रहा हैं. जुके झारी, जुके झारी. जारी, जुक्टलि एक झारी. घुके झारी, आड़िको फिर आज की झारी. जुके झारी. हमसाइर ओम साही राम मेरे साही के आदि मेरे अच्छाम